जय हो छठी मैया की। नमस्कार भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल पे। आप सभी को छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के वीडियो में एक प्राचीन कहानी सुनेंगे। अगर कहानी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। पौराणिक मान्यता के अनुसार बहुत समय पहले प्रियव्रत नाम का एक राजा था, जिनकी पत्नी का नाम मालिनी था। विवाह के काफी समय हो जाने के बाद भी उनकी कोई संतान नहीं थी। इस बात से दोनों दुखी रहते थे। उन्होंने संतान प्राप्ति की इच्छा से कई जतन किए, कई उपाय किए, परंतु उन्हें संतान का सुख नहीं प्राप्त हुआ। इसके बाद उन्होंने महर्षि कश्यप द्वारा पुष्टि यज्ञ करवाया। यज्ञ संपन्न होने के बाद महर्षि ने राजा प्रियव्रत की पत्नी मालिनी को खीर खाने को दी। खीर का सेवन करने से मालिनी गर्भवती हो गई। इससे दोनों के साथ साथ प्रजा भी काफी खुश हुई। पूरे राज्य में ढोल नगाड़े पुत्र के उत्सव की तैयारी होने लगी। लेकिन जब नौ महीने के बाद बच्चे ने जन्म लिया तो वो बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ। राजा को इसका बहुत अधिक दुख हुआ और उन्होंने अपने आप का त्याग करने यानी अपने प्राणों को त्याग देने का प्रण ले लिया। राजा जब अपने प्राणों को त्यागने की कोशिश कर रहे थे, तभी उसी समय भगवान की मानस पुत्री देवसेना प्रकट हुई। उन्होंने राजा प्रियव्रत से कहा कि वह षष्ठी देवी हैं और वह लोगों के पुत्र का सौभाग्य प्रदान करती हैं। इसके साथ ही जो लोग मेरी सच्चे मन से आराधना करते हैं, मैं उनकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती हूँ। यदि राजन तुम मेरी विधि विधान से पूजा करो तो मैं तुम्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति अवश्य ही कराऊंगी। देवी की आज्ञा मानकर राजा प्रियव्रत ने कार्तिक शुक्ल पक्ष की षष्ठी को देवी षष्ठी का विधि विधान से पूजन किया, जिसके फलस्वरूप राजा की पत्नी फिर से गर्भवती हुई और उन्हें सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। ऐसा माना जाता है तभी से छठ पर्व मनाया जाता है। जो व्यक्ति छठ पर्व का विधि विधान से पूजा करता है, छठी मैया उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। हालांकि ये बहुत अधिक कठिन व्रत है और ये पर्व चलता है इन दिनों तक, इसलिए इस पर्व को विधि विधान से करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। व्रती साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं, व्रतों के नियम का पालन करते हैं। कुछ ऐसी सामग्री हैं जिनके बिना ये व्रत पूरा ही नहीं हो सकता है। इस बार शाम का अर्घ सात तारीख को दिया जा चुका है, सुबह का अर्घ आठ तारीख को दिया जाएगा। आठ नवंबर शुक्रवार का दिन रहेगा।
आप सभी अगर व्रत नहीं रखते हैं तो ज़रूर से आज के दिन सूरज भगवान को अर्घ दें। किसी सुहागन स्त्री के पास जाकर के उसे आप टीका भी लगवा सकते हैं, सिंदूर भी लगा सकते हैं और बहुत सारी सामग्री उन्हें दान में भी दे सकते हैं। छठी मैया का आशीर्वाद आप सभी के घर परिवार पे बना रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ रोचक जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, भोलेनाथ की भक्ति करते रहिए। हर हर महादेव।